तो चलिए दोस्तों, आज बनाते हैं कच्चे आलू के pancake. बहुत ही आसान सी recipe है जो कि 15 से 20 मिनट में बन के रेडी हो जाता है। इसका सबसे ख़ास बात यह है कि ये ठंडा होने के बाद ही बहुत ही सॉफ्ट और टेस्टी लगते हैं और इसमें भर भर के सब्जियाँ भी डाली जाती है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। पहले फटाफट से एक चटनी बना लेते हैं। उसके लिए चाहिए हमें मूंगफली। मूंगफली को अच्छे से इस तरीके से भून लें और इसे ठंडा कर लें। उसके बाद एक पैन में टू टेबलस्पून सरसों के तेल लें। तेल गर्म होने के बाद डालें वन टेबलस्पून जीरा और वन टेबलस्पून उड़द दाल। थोड़ा सा इसे आपको फ्राई कर लेना है। अब इसमें ऐड करेंगे रेड चिली, यानी कि तीखा आप जितना खाते हो उतना चिली यहाँ पे डालें। अब इसके बाद चार से पाँच लहसुन की कलियाँ और प्याज को डालें। अगर प्याज और लहसुन आप नहीं खाते तो इसे बिल्कुल स्किप कर सकते हैं, उसके बिना भी बहुत ही बढ़िया सी चटनी बनती है। अब इसे थोड़ा सा हम रोस्ट कर लेंगे, इसे गोल्डन ब्राउन नहीं करना है। अब इसी स्टेज पे गैस को आपको ऑफ कर लेना है और इसे बिल्कुल ठंडा कर लेना है। जब तक ये ठंडा हो रहा होता है हम यहाँ पे pancake के लिए प्रिपरेशन कर लेते हैं। देखिए, एक आलू को मैंने धो के रखा था, इसे इस तरीके से कट कर लेंगे। अब इसमें और एक कप पानी डालकर इसे 10 मिनट साइड में रख लेंगे ताकि इसका जो स्टार्च है वो निकल जाए। अब चलिए यहाँ पे मूंगफली भी अच्छे से ठंडी हो गई है, इसे डाल देते हैं जार में। और इसमें जो हमने प्याज, लहसुन और दाल वगैरह यहाँ से फ्राई करके रखा था उसे इसमें ऐड कर देते हैं। बिल्कुल ठंडा होना चाहिए। वन टेबलस्पून इसमें डालेंगे नमक और यहाँ पे मैंने लिया है नारियल का बुरादा यानी कि डेसिकेटेड कोकोनट। आप चाहे तो फ्रेश नारियल भी ऐड कर सकते हो। टू टेबलस्पून मैंने लिया है। अब दो कप छोटे कप में मैंने पानी डालकर एक बढ़िया सी चटनी बना ली है। कंसिस्टेंसी आप देख सकते हो। चाहे तो थोड़ा सा पानी आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो अगर आपको पसंद हो तो। इस recipe के साथ बहुत ज़्यादा वाटरी कंसिस्टेंसी अच्छी नहीं लगती, इसलिए मैंने इतना ही गाढ़ा इसे बनाया है। एक जगह पे इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब लगाते हैं इसके ऊपर छोंक। इसे टू टेबलस्पून मैंने सरसों का तेल ले लिया है। इस पे डालेंगे राई। ये चटकने के बाद हम इसमें डालेंगे उड़द दाल हाफ टेबलस्पून और यहाँ पे रेड चिली और इसके बाद डालेंगे बहुत सारे कड़ी पत्ते। अब ये बढ़िया से चटकने लगे हैं। अब इसे लेकर इसके ऊपर बढ़िया सी एक छोंक लगा देते हैं। सारा इसमें ना लगाइएगा, थोड़ा सा बचा के रखिएगा जो कि हमें pancake में यूज़ करना है। अब बढ़िया सी चटापट सी चटनी हमारे बन के रेडी है। अब इसे रख लेते हैं साइड में। थोड़ा सा इसे मैंने मिक्स कर लिया है ताकि ये जो सारे फ्लेवर है इसके अंदर आ जाए। अब इसे साइड में रख लेते हैं और बाकी का प्रिपरेशन कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए आलू को बिल्कुल बढ़िया से आपको छान लेनी है। उसके बाद एक मिक्सी में इसे ऐड कर देना। बिल्कुल पानी यहाँ पे आपको ऐड नहीं करना, इस बात का आपको ध्यान रखनी है क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा पानी होता है। और यहाँ पे मैंने इसे बढ़िया से पीस लिया है, देख सकते हैं। बस इसी तरीके से आपको पीस लेना है।
इसके बाद इसमें ऐड कर देंगे वन कप सूजी, यानी कि 250 ग्राम यहाँ पे सूजी लिया है। ये बड़े दाने वाली सूजी है। अब बेसन टू टेबलस्पून यहाँ पे आपको डालनी है। इसके बाद डालेंगे दही। ये फ्रेश दही है, दही खट्टा नहीं होना चाहिए, इसके आपको ध्यान रखनी है। हाफ़ कप यहाँ पे दही डालेंगे, जितना सूजी उसका आधा आपको दही लेना है। अब बिना पानी के बढ़िया सी एक इस तरीके का बैटर आपको बना लेनी है, बिल्कुल फाइन आपको पीस लेनी है। आप एक बड़े से जगह पर आपको इसे ट्रांसफ़र कर लेना है। अब बारी आती है बहुत सारी वेजिटेबल्स डालने की। इसमें मैंने डाला है यहाँ पे कैप्सिकम, बिल्कुल बारीक तरीके से कट करें सारे वेजिटेबल्स को। और इसके बाद ऐड करेंगे गाजर। बच्चे भी इसे खाना बहुत ही पसंद करेंगे और उन्हें पता भी नहीं चलेगा। अब स्वीट कॉर्न थोड़ा सा ऐड कर देते हैं और यहाँ पे बीटरूट डाला है मैंने। आप यहाँ पे ऐड कर देंगे बीन्स। बीन्स को बिल्कुल छोटे छोटे पीसेस में मैंने यहाँ पे कट किया है। अब सारे वेजिटेबल्स हमने इसमें डाल दिया है। अब यहाँ पे प्याज ऐड कर देंगे और थोड़ा से यहाँ पे मैंने ग्रीन चिली ऐड किया है क्योंकि अगर बच्चे खाते हो तो इसे आप स्किप कर सकते हो। अब वन टेबलस्पून नमक ऐड कर देंगे। आप चाहे तो धनिया पत्ता और टमाटर भी इसमें ऐड कर सकते हो। थोड़ा सा आपको यहाँ पे मिक्स कर लेना है। उसके बाद बाकी इंग्रेडिएंट्स हम इसमें ऐड करेंगे और कंसिस्टेंसी आप देख सकते हो बिना पानी के भी इसका जो कंसिस्टेंसी है बिल्कुल परफेक्ट है। अब जो छोक हमने बचा के रखा था उसे ऐड कर देंगे। बहुत ही बढ़िया सा फ्लेवर आता है। इसे अच्छे से आपको मिक्स कर देना है और इसका जो बीटरूट हमने डाला था वो कलर छोड़ने लगा है। बढ़िया से पिंकिश कलर यहाँ पे आ गई है। फाइव मिनट्स इसे रेस्ट करने देते हैं ताकि सूजी अच्छे से फूल जाए। अब पाँच मिनट के बाद इसमें डालेंगे मीठा सोडा वन फोर्थ टी स्पून, उससे ज़्यादा ना डालें। जब भी आप इस recipe को बनाएं बस उसी से पहले आपको सोडा डालनी है और धीरे धीरे करके इसे मिक्स करते जाना है। बहुत टाइम पहले आपको सोडा नहीं डालने हैं। अब क्या करना है, पैन यहाँ पे बढ़िया से गर्म हो चुकी है। थोड़ा सा ऑयल इसके ऊपर लगा लेते हैं, यानी कि ग्रीस कर लेते हैं। आप गैस को लो मीडियम फ्लेम पर ही रखें। जितना बड़ा pancake आप बनाना चाहते हो उसी के हिसाब से बैटर लें और इसे बहुत पतला नहीं बनाना है, आपको थोड़ा सा मोटा रखना है और इसे बढ़िया से एक शेप दे देते हैं। आप इसे ढककर आपको सिर्फ तीन से चार मिनट पकाना है। तीन से चार मिनट के बाद देख सकते हो कितनी बढ़िया सी ये जालीदार हमारी जो pancake है बन के रेडी है। थोड़ा सा ऑयल इसके ऊपर लगा लेते हैं और इसे दोबारा से पलट लेते हैं ताकि इसका जो निचले वाला पार्ट है वो भी बढ़िया से पक जाए। इसे भी सिर्फ दो मिनट आपको पकानी है और यहाँ पे देख सकते हो कितना बढ़िया कलर आया है और बढ़िया से pancake हमारी बनके रेडी है। जब भी हम इसे लो फ्लेम पे पकाते हैं ना, इसमें जो वेजिटेबल्स होते हैं ये थोड़ा सा मिठास छोड़ने लगती है, तभी इसका जो टेस्ट है ना वो बहुत ही एनहांस हो जाता है। अब बाकी सारे पैनकेक्स भी हम बना लेंगे। हमने जितना बैटर बनाया है नौ से दस pancake आप बना सकते हो, यानी कि तीन, दो से तीन लोग आराम से इसे खा सकते हैं।
अब चलिए बढ़िया सी pancake हमारी बन के रेडी है, चटनी भी रेडी है। गर्मा गर्म इसे सर्व कर लेते हैं। वैसे तो ये ठंडा होने के बाद भी इसी तरीके से ही सॉफ्ट और बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। बच्चों की टिफ़िन में या फिर घर पे घर पे ब्रेकफास्ट में आप इसे बना सकते हो। कितना Healthy है और कितना मतलब इजी है ये आप देख सकते हो। यहाँ पे थोड़ा सा हम इसे तोड़ के देखेंगे और कि इसका जो बीच वाला टेक्सचर है वो कैसा है, देखिए कितना जालीदार बना है। तो इस recipe को आपको ज़रूर ट्राई करनी है फ्रेंड्स और घर पे सबको खिलानी है और कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बतानी है। अगर recipe आपको अच्छी लगी हो, हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस recipe को लाइक और शेयर करना ना भूलें और चैनल पर अगर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें। तो चलिए फ्रेंड्स फिर मिलते हैं और एक न्यू recipe के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।